हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पालक के बहुत ही टेस्टी परांठे। इसके लिए हमने जहाँ पालक ली है, अब हम इसे गर्म पानी में डालेंगे। पाँच मिनट के लिए इसे गर्म पानी में डुबोएँ। थोड़ा सा उल्ट पुलट करेंगे और साथ ही में ठंडे पानी में डाल देंगे। ऐसा करने से इसका रंग जो है ग्रीन बना रहेगा। तो इस तरह से इसे डाल दीजिए। अब इसे मिक्सी में डालकर मिक्स करेंगे। साथ में डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च, पाँच से छः कलियाँ लहसुन की, अदरक डालिए और आधा नींबू डाल दीजिए और इसकी प्यूरी बना लेंगे। तो ये देखिए इसकी प्यूरी बन गई है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएँगे और इसमें मिला देंगे। नमक स्वाद अनुसार डाल लीजिए। एक चम्मच वाइट तिल डालेंगे। आधा चम्मच इसमें अजवाइन डालेंगे। दो चम्मच ऑयल डालिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें दो दो कप गेहूँ का आटा डालेंगे। पहले हम डेढ़ कप डालेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो बाकी का आटा भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे और इसका डो बनाएँगे। हमने बाकी का बचा हुआ आटा भी मिक्स कर लिया है और उसका स्मूथ डो बना लिया है। पाँच मिनट के लिए ढक के रखेंगे। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे और इसमें से एक पेड़ा बनाएँगे और उसकी लोई बनाएँ, रोटी बेलें। इस पर हम घी अप्लाई करेंगे और इसको तिकोन में इसका paratha बनाएँगे। हम तिकोन में मोड़ देंगे इसको। इस तरह से इसे फोल्ड कीजिए और अच्छे से आटा लगाकर बेल लेंगे। इस तरह से परांठे की बढ़िया लेयर बन जाती है। जी देखिए कितनी सुंदर लेयर्स बन गई है इसकी। अब तवे पर इसको डालेंगे। तवे को पहले अच्छे से गर्म कर लीजिए और दोनों तरफ से अच्छी तरह से घी लगाकर इसे सेक लेंगे। आ, पालक में आयरन होता है और सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। आप इसे सर्दियों में ज़रूर खाएं। परांठे बनाकर या फिर इसके पकौड़े बनाकर आप खाएं और बच्चों को भी खिलाएं। तो ये देखिए हमारे टेस्टी और हेल्दी परांठे बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।